कालिदास की लेख को वैश्विक स्तर पे ले जाते, लिया नहीं है, मेरा कहना नहीं है, या रविंद्रनाथ टैगोर जी की साहित्य को और प्रभावी ढंग से रखते तो आज शेक्सपियर की लेख से हमारी लेख ज्यादा प्रभावित होता। यही सारा विषय हमारी साहित्य में भी सदियों पहले है। भारत इतनी पुरानी सभ्यता है और आज JNU उस सभ्यता को आगे ले जा रहा है और उसमें आप लोग जो आज मानक लेके जाओगे, स्वीकृति लेके जाओगे, समाज जीवन में पहुंचोगे, आपकी भूमिका उसमें और बढ़ जाती है। मैं JNU को दो दृष्टि से देखता हूं। <coughs> JNU की विविधता, डाइवर्सिटी, JNU की संवेदनशीलता, सेंसिटिविटी, JNU की समावेशी अप्रोच, JNU की समतायुक्त वातावरण, इक्वालिटी, JNU की गुणवत्ता, क्वालिटी और JNU की अफोर्डेबिलिटी। जैसे कहा गया, यहां कहूं कौन आता है? मेरे उड़ीसा की कलाहांडी जिले की गरीब से गरीब विद्यार्थी भी JNU आता है। देश के हर एक जिले की विद्यार्थी JNU की जो अनोखा प्रक्रिया है उसमें पहुंचता है। पहुंचता है तो उस सामाजिक पृष्ठभूमि में जब यहां से आगे जाता है वो शांतिश्री बनता है, निर्मला सीतारमन बनता है, जयशंकर बन के निकलता है। यह JNU की कैपेसिटी है। सिर्फ यहां लाइब्रेरी नहीं है, सिर्फ यहां क्लासरूम्स नहीं है, यहां एक कल्चर है, यहां एक मिजाज है, यहां एक सेंटिमेंट है। और देश की आजादी के उपरांत JNU अपने आप में, मैंने पूछा कि भाई ये इतनी पुरानी यूनिवर्सिटी में 6th convocation क्यों है? किसी ने कहा कि JNU को लगा convocation क्यों करेंगे, ये भी सही है, डेमोक्रेसी है। आज लगा कि नहीं होनी चाहिए, ये भी सही है, आप उत्साह से यहां बैठे हो, यही तो विविधता है। जो लोग महिलाओं को लंबे समय तक वोटिंग राइट नहीं देते थे, वो आज हमें भी नसीहत देते हैं कि आपके वहां फ्रीडम ऑफ स्पीच होनी चाहिए, फ्रीडम ऑफ राइट होनी चाहिए। ये JNU तो उसका एग्जाम्पल है। विविधता से भरा हुआ, अलग अलग विचार, अलग अलग परिवेश, अलग अलग अप्रोच। हाँ, बीच बीच में थोड़ा लक्ष्मण रेखा नहीं लगनी चाहिए। ये मैं अपील करूंगा भारत सरकार की शिक्षा विभाग के एक स्टेक होल्डर के नाते डिबेट होनी चाहिए। असहमति तो चाहिए ही चाहिए। भारत सहमति में तब आती है जब असहमति की पुंज होता है। Disagreement is the major agreement. ये भारत की मूल चरित्र है। और मैं ऐसे क्यों होता है मित्रों, मैं ऐसे क्यों होता है, कभी भारत में समीक्षा करता हूं कि भारत बाय डीएनए, भारत की लोक चरित्र में प्रजातंत्र है। लोग कहते हैं पाश्चात्य के देशों ने माग्ना कार्टा की हम रेफरेंस करते हैं कि जे डेमोक्रेसी तब से आई है। मित्रों, मैं आपको दो उदाहरण दूंगा, प्रमाण के साथ उदाहरण दूंगा। 2200 साल पहले मेरे राज्य में और आदरणीय राष्ट्रपति महोदय जिस राज्य से आते हैं उस राज्य में एक युद्ध हुआ था, कलिंग युद्ध। JNU के अंदर जब कहा जाएगा कॉन्फ्लिक्ट मैनेजमेंट के बारे में, पीस स्टडी के बारे में, बुद्धिस्ट स्टडी के बारे में, सम्राट अशोक, मगध सम्राट अशोक को उड़ीसा में चंडाशोक से धर्माशोक होते हुए ये वर्णित किया गया इतिहासकारों ने। मित्रों, तब जब कलिंग के ऊपर मगध की आक्रमण हुई थी, तब कलिंग में कोई राजा नहीं थे। There was a governance model. एक लोक समूह की लोक नेतृत्व था। यानी क्या था, चार लोग बैठ के सम्राट अशोक के साथ लड़ेंगे। मैं उड़िया होने के नाते मैं नहीं मानता हूं कि मेरा पराजय हुआ था। एक लाख लोगों की बलिदान के बाद अशोक को धर्माशोक बनना पड़ा। यही मेरा कैपेसिटी था, यही मेरा रेजिलियंस था। तब मेरे वहां कोई राजा नहीं थे, मेरे वहां डेमोक्रेसी था। भारत में 2200 साल पहले डेमोक्रेटिक फुटप्रिंट की मैं आपके सामने प्रमाण देता हूं। रिसर्च करें JNU, मेरे बात को सहमति हो असहमति हो, डिबेट की विषय होनी चाहिए। यह भारत की पूंजी है। तमिलनाडु की तंजावुर जिले में फोर्थ सेंचुरी में पंचायत कैसे होगा, पंचायत की चुनाव कैसे होगा, पंचायत में अगर कोई भ्रष्टाचार करता तो उसको निकाला कैसे जाएगा, शिलापट में लिखा गया है फोर्थ सेंचुरी में तमिलनाडु में, मैग्ना कार्टा की सेंचुरीज पहले। इसीलिए प्रधानमंत्री जी ने जब ये नई संसद भवन की नींव रखा गया, कहा भारत लार्जेस्ट डेमोक्रेसी नहीं है, भारत ओल्डेस्ट डेमोक्रेसी है, भारत मदर ऑफ डेमोक्रेसी है। उसकी JNU तो एक्सपेरिमेंट ग्राउंड है। और मैं आज इसीलिए और प्रसन्न हूं कि आज कौन हमारे बीच में अतिथि करके आए हैं। रॉक बॉटम एक शब्द है अंग्रेजी में, एकदम किसको कभी तृणमूल कहा गया, कभी एकदम निचले तबके के अंदर उसको वर्णन किया गया है, उसको कभी एकदम जमीनी कहा गया। उस जमीन से, जंगल से एक सामान्य घर की महिला आज महामहिम राष्ट्रपति होकर हमारे बीच में है। यह भारत में है। मैं जिम्मेवारी के साथ आप जैसे शोधकर्ताओं के सामने ये आह्वान देके जाता हूं, यह केस स्टडी होनी चाहिए। क्या दुनिया में पचहत्तर साल की आजादी के उपरांत जब हम अमृत महोत्सव मना रहे हैं, क्या भारत दुनिया में कोई देश अपने गवर्नेंस सिस्टम पे इतनी एम्पावरमेंट किया है क्या? ये JNU की ह्यूमैनिटीज की स्टूडेंट्स की शोध की विषय होनी चाहिए।